कोरोणा के मरीज मिलें हैं यापर तालबिहर छीतर में 9 कोरोणा मरीज मिलें एकी परवार के 5 लोगों को कोरोणा हो चुका है ललिटपूर Сीमो प्रताप सिंख ने पुछ्ति की है एक लाकडों के बारे में 14 नेमा में सामने आए हैं ललिदपूर जे इस वक्त कोरुना संक्रमितों के और संक्या बढ़ती हुई यहां पर ताल बहर छेत्र के अगरम देखे तो 9 कोरुना मरीज सामने आचुके इन 14 केसस में से और एक ही परिवार के 5 लोग संक्रमित हो चुके हैं अल्य गज़गे से समधाता जूड़ चुके हैं अलीगड से मुकेश जूड़ है हैं सल्युची से यहां सबसे पहले लिगर का इरुक के मुकेश अलीगड में 24 घंट कैसे बीते बता दो जिस तरह से ये केस निकल रहे हैं वह लग नहीं रहा है कि अली गड़ में कंट्रोल होता नजर आ रहा है क्योंकि जिस तरह से केस निकले 24 गंटे में 18 के सामने और आ गए हैं जिसके साथ गिंटी बरकर 796 हो चुकी है अब बात करें अगर कोरोना की तो कोरोना यहां पर लगाता पैप पसाता जा रहा है अब धीरे धीरे हर गली और महले में पहुंच चुका है और हॉस्पिटल्स की अगर बात की जाए तो संक्रमितों की संक्या बढ़ती ही जा रही है बात करने जिला प्रशासन की लगाता उस सेंपल लिए जारा हैं जिसके साथ कारण ये गंती नजर आ रही है आलंकि जो मरने वाद गया है जिसे साथ गंती बड़ी है जो कि जो की पॉजिटिव की संख्या वही डोई टू डू डू बाली है और मृत्ति दर घटने का कारण वही है कि लोग कही न कहीं जागरुक हो की जरुरत है और जिला प्रशासन ने जो अपील की हुई है अब जैसे जो लोगडाउन हुआ है लोगडाउन के बाद में अब यहां फैसला लिया गया सुबह नौ वजे से रात नौवे तक का बाजार खुलेगा और वहीं बात करें जो हफते की बंदी होती थी मंगलवार वह भी बंद कर दी गई है कि अब वो खुलेगा पांस दिन पूरे अफ्ते में बाजार खुलेगा और बात करो जो प्रशातर की तरफ से जो निर्णा लिया गया तो सनिवार और रविवार की जो पूर ता लोगडाउन रहेगा उसको सक्ती से पालंद कराए जा रहा है जी मुकेश और देशा जैसा कि आप में का कि आकड़े बढ़ें लेकिन फिर भी जो म्रत्यूदर है उसमें कहीं न कहीं अलिगड़ में कमी आई सीदे अब जासी कारू करेंगे ऐसा जावान से जुड़ें ऐसा जासी में 21 मामले सामने आए आज फिर एक बार अधिक संख्य को क्या है यह एक साथ 21 केसिज यह 21 के सिसके कि लिलाकों के वहां के लिए जासी में 22 मामले आएं सहर कोतवाली थाना निकल ले जब कि परसासन की बात करते हैं रोज की तरफ लोगों से हपील कर रहा है लोग अपने घरों में रहें सोसर डिशन कर रहें लेकिन यहाँ आइस लेकिन आज जहांसी के डॉक्टरों से बातचीत करेंगे इस कुरोना से कैसे निप्टा जाए जाए जहांसी में 21 की पोजिटिव जो आज मरीज मेले है और कुल मिला के 603 हो गए अभी तक लेकिन एक्टिव मरीजों की बात करें तो तीन और शट हो गए जबकि 37 लोगों की अभी तक मौत हो गई है लेकिन जिस तरह के जहांसी में कुरोना जबड़ रहा है लोग लेकिसे मानने को तईया नहीं है बेवजाए लोग कर से अपने हाब कर से निकलते हैं जी ऐसा आप सीदे हम लखनाओं चलेंगे संजी अमारे साथ लखनों से जुड़े में यूपी का ओवराल कैसा हाल है वो संजी हमें बताएंगे एक दिन में 16 ज्यादा केसे संख्या है वो बदाती है कि यूपी में कुरोना किस तरीके से तेजी से पहर पसार रहा है और जिस तरीके से मौतों के आकड़े बढ़ रहे हैं वो कहीं नहीं चिंता जनक बने हुए हाला यूपी के लखनों के भी यही कमोबेस बने हुए है कि यहां पर जो बेडों की संख्या है अब वो कम पढ़ने लगी है और जो भी आइस लेशन वार्ड है वहां पर अभिवस्ताओं का पूल तरीके से है आलम बना हुआ है ना तो डॉक्टर सुवा पहुंच रहे हैं ना इलाज परियाप्त मातला में मिल पा रहा है लोगों को के और कुरंटाइन सेंटर बेज करके स्वास्त महकमा कहीं न कहीं अपनी जिम्मेदाई से भाग रहा है तो कुल मिला के कुरोना की जो संक्या है व लेकिन जब तक लोग जागरुक नहीं होंगे लोग ध्यान नहीं देंगे सरकार कुछ नहीं कर सकती क्योंकि अब सरकार के हाथ से कुछ बचा रेजिस्टर की कि संक्याय लगतार देखनों को मिल रही है बहुत बश्यूक्री आप तीनों का इंतमाम जानकारियों के लिए औ अधिके निपाल